अगर आप मुझे पहली बार देख रहे हैं तो मैं हूं दीपाली और आप देख रहे हो beauty tips with Deepali. Video start करते हैं। क्या आप अपने फेस पे सनस्क्रीन लगाते हैं? मुझे पता है बहुत लोगों का जवाब होगा नहीं, पर आपको पता है अगर सनस्क्रीन ना लगाए, अगर आपकी स्किन काफ़ी ज़्यादा ऑयली है, बहुत ज़्यादा एक्ने है और अगर आपकी स्किन काफ़ी ज़्यादा डल लग रही है, बहुत रूखी रूखी लग रही है, तो ये home remedy, यकीन माने ये home remedy आपके लिए बहुत ज़्यादा यूज़फुल होगा। आप एक बार इसे यूज़ करके देखना, मेरे कहने पर नहीं आओ, एक बार इसे बनाना, प्रिपेयर करना और यूज़ करके फिर मुझे कमेंट सेक्शन में बताना कि दीदी ये हेल्पफुल नहीं रहा है, क्योंकि मुझे पता है, I am damn sure मैंने ये यूज़ किया, मैंने मेरी बहन, मेरी मम्मी पापा, मेरी मम्मी के लिए भी यूज़ किया, मतलब ये तीनों, हम तीनों ने इसका रिज़ल्ट देखते ही बहुत ज़्यादा हैप्पी हुए, मतलब बहुत ज़्यादा अच्छा है। मुझे ऐसा लग नहीं रहा था कि इतना अच्छा रिजल्ट देगा। तो यकीन माने मेरे कहने पे एक बार इसे यूज़ करें, डैम श्योर कि आप इसे यूज़ करने के बाद खुश हो जाओगे। सो वीडियो लंबी ना करते हुए मैं रेसिपी पे जाती हूँ। इसे हम किस तरह से यूज़ कर सकते हैं इस चीज़ पे जाते हैं। तो वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी ना करते हुए हम स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले भाई, अगर आप कोई भी, मैंने हर वीडियो में कहा है कि अगर आप कोई भी रेमेडी होने दो या कोई भी कॉस्मेटिक चीज़ें यूज़ कर रहे हो, ठीक है, कोई बात नहीं, करो, लेकिन अगर कोई भी चीज़ें लगा रहे हो, मेक श्योर कि आप अपना चेहरा अच्छी तरह से धुले हो। अगर अच्छे से धोगे तो ही वो ज़्यादा वर्क करेगा, वरना कैसे होता है कि बहुत लोग सोच रहे हैं कि अभी मैं तो मास्क लगा ही रही हूँ तो भाई क्या करना ज़रूरी है, तो नहीं बॉस, ऐसा नहीं होता है। आप उसे लगाओ क्योंकि आपके स्किन पे बहुत सारे डर्ट होते हैं। अगर आपने दो घंटे पहले धोया है और उसके बाद होम रेमेडीज़ लगा रहे हो तो भी कोई भी चीज़ लगाने से पहले आप अपना चेहरा अच्छी तरह से धो लें, फेस वॉश कर ले, एक मिनट तक आप आपके स्किन पे अच्छी तरह से वो फेस वॉश, जो भी आप होम रेमेडीज़ वाले फेस वॉश यूज़ कर रहे हो तो भी गुड, और अगर आप कॉस्मेटिक की कोई चीज़ें फेस वॉश यूज़ कर रहे हो, बाज़ार वाले फेस वॉश यूज़ कर रहे हो, वो भी अच्छी बात है, आप उसे यूज़ करें। यूज़ करने के बाद उसे अच्छी तरह से एक मिनट तक रब करने के बाद उसे अपने अच्छे ठंडे से, नॉर्मल पानी से या ठंडे पानी से आप अपना चेहरा धो लें, और धोने के बाद जो मैं आपको बता रही हूँ वो home remedies ट्राई करें। अब हम अपने स्किन को स्क्रब करेंगे। इसके जो पहले दो तीन वीडियो पहले मैंने एक वीडियो डाली थी जिसमें मैंने स्क्रब बताया था, home made scrub, वो भी बहुत इजी स्क्रब है और बहुत ज़्यादा इफेक्टिव है। उसमें आपको सिर्फ दो चीज़ चाहिए होती है, पहला एक रवा और दूसरा आपको एलोवेरा जेल। मैं यहाँ वीडियो क्लिप डाल दूँगी आपके रेफरेंस के लिए।
ये भी एक स्क्रब है, आप इसे भी यूज़ कर सकते हो, लेकिन आज के वीडियो में हमने थोड़े से कॉफ़ी को ज़्यादा इंपॉर्टेंट दिया है। आज हमने जो स्क्रब प्रिपेयर किया है वो कॉफ़ी की है, तो अगर आप वो यूज़ करना चाहते हो तो वेल एंड गुड, अगर ये यूज़ करते हो तो ज़्यादा अच्छा है। इसके वीडियो में जो सबसे मेन इंटेंशन और जो सबसे बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट जो दिया है वो कॉफ़ी को दिया है, और दूसरी एक और चीज़ है जो मैं आपको आगे की वीडियो में बताऊंगी। तो स्क्रब प्रिपेयर करने के लिए हमें चाहिए सिर्फ तीन इंग्रेडिएंट्स, सिर्फ तीन इंग्रेडिएंट्स चाहिए। पहला, एक चम्मच आपको शक्कर चाहिए। हम जो शक्कर यूज़ करते हैं ना, आप वो ही शक्कर यूज़ करें, लेकिन वो काफ़ी मोटी-मोटी होती है, तो आप इसे थोड़ा सा उसे कूट लीजिए, मतलब किसी भी खलबट्टे में कूट लीजिए, मिक्सर में नहीं करना है आपको, हाथ से किसी आपके पास अगर खलबट्टा होगा तो खलबट्टे में कूट कर उसे छोटा-छोटा थोड़े से छोटे-छोटे पार्ट्स में डिवाइड कर दो। मैंने यहाँ वीडियो में दिखाया है, वो काफ़ी ज़्यादा पतला पेस्ट नहीं है। सो आप इसे पतला पेस्ट नहीं करना, क्योंकि एज अ स्क्रब हम यूज़, यूज़ कर रहे हैं, तो उसे थोड़ा सा मोटा और दरदरा रहने देना। यहाँ एक चम्मच मैंने शक्कर लिया है। दूसरा इंग्रेडिएंट जो है वो है कॉफ़ी। एक चम्मच मैंने कॉफ़ी ली है और एक चम्मच हनी लिया है। ये तीनों को अच्छी तरह से मिक्स कर लो और मिक्स करने के बाद अच्छे से प्रिपेयर करना। इसकी इतनी थिकनेस रखना कि आपके स्किन पे अच्छी तरह से स्प्रेड हो जाए, ठीक है। अगर आपको ऐसा लगता है कि हनी इसमें और ऐड करने की ज़रूरत है तो थोड़ा सा और ऐड कर लो, तो मतलब आप अपने हिसाब से उसे प्रिपेयर करना। यहाँ मैंने ए, सभी चीज़ें एक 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 इक्वल क्वांटिटी में ली है क्योंकि मुझे इसमें कंफर्टेबल था। बाकी आप अपने हिसाब से, किसी किसी की स्किन पे जल्दी से वो रब नहीं होता तो आप वहाँ हनी और ऐड कर सकते हो। तो यहाँ मैंने हनी ऐड कर लिया है और इसके बाद ये आपका प्रिपेयर हो चुका है स्क्रब। आप इसे स्किन पे अच्छी तरह से जेंटली, आपको हार्डली बिल्कुल स्किन पे, मतलब आपको बहुत इस तरह से दरदराना नहीं है क्योंकि आपका स्किन बहुत ज़्यादा सेंसिटिव होता है। तो मेक श्योर जब भी आप कोई भी दरदरी चीज़ अपनी स्किन पर रब कर रहे हो तो उसे जेंटली मसाज करें, ठीक है। आपको दो मिनट तक ये प्रोसेस आपको करना है अपने स्किन पे। जैसे ही आपने स्क्रब कंप्लीट किया है, यहाँ मैं वीडियो डाल दूंगी आपको किस तरह से लगाना है। यहाँ लगाने के बाद आप अपनी स्किन से नॉर्मल पानी से अपना अपना चेहरा धो लीजिए। तो इसके में जो मैंने इंग्रेडिएंट्स डाली है, शक्कर, शक्कर आपका जो स्किन को जो हमने अगर जो आपके ब्लैक हेड्स हैं वो निकालने के लिए बहुत ज़्यादा हेल्प करता है, क्योंकि थोड़ी सी दरदरी या कोई छोटी दरदरी चीज़ होती है जो आपको ब्लैक हेड्स निकालने में हेल्प करता है। दूसरा हम इंग्रेडिएंट्स डाले हैं कॉफ़ी। कॉफ़ी आपके स्किन को काफ़ी ज़्यादा ब्राइट करता है, साथ ही साथ आपके ब्लैक हेड्स को निकालता है, और तीसरा जो आपके स्किन पे जो टैनिंग हुई होती है ना वो निकालने में बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। तो ये बहुत ज़्यादा अच्छी चीज़ है और हनी का तो आपको बेनिफिट्स बहुत अच्छे से पता है। तो ये तीनों ही चीज़ें हमने इस एज अ स्क्रब यूज़ किया है।
तो ये तीनों को आप अच्छी तरह से यूज़ करें, जेंटली मसाज करें और दो मिनट तक लग लगाकर उसे अच्छी तरह से रब करें और रब करने के बाद इसे अच्छी तरह से धो दें। तो ये आपका स्क्रब प्रिपेयर हो चुका है। तो यहाँ आपको मैंने पहला स्टेप बताया, फिर आते हैं दूसरे स्टेप पे। तो दूसरा स्टेप हमारा है face mask. Face mask किस तरह से प्रिपेयर करना है और इसके क्या-क्या बेनिफिट्स हैं मैं आपको इसी वीडियो में बताते हुए चलूँगी। तो हम face mask प्रिपेयर कर रहे हैं, हमने ऑलरेडी स्क्रब कर चुके हैं, तो हमारे स्किन से जितने डर्ट्स थे वो निकल चुके हैं। हमने पहले फेस वॉश कर लिया है, फिर हमने स्क्रब कर लिया है, तो ऑलमोस्ट आपके 90% जो स्किन है अंदर से साफ़ हो चुका है। तो हमने अब यहाँ face mask इसलिए यूज़ किया है ताकि आपकी स्किन का जो 10% भी है वो भी अच्छी तरह से निकल जाए और आपकी स्किन काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट और एकदम ब्राइट हो जाए। तो इसीलिए मैंने ये वाली इंग्रेडिएंट्स यूज़ करी है। तो आपको मैं इसमें पहला इंग्रेडिएंट्स बता देती हूँ। पहला इंग्रेडिएंट्स मैंने जो डाला है ओट्स। ओट्स को अच्छे से फाइन पेस्ट में कन्वर्ट कर ले, क्योंकि हम जो ओट्स लेते हैं मार्केट से वो थोड़े से मोटे-मोटे दरदरे एक छोटे-छोटे फॉर्म में होते हैं। तो आपको उसको क्या करना है, मिक्सी के डब्बे में डालकर उसे अच्छे तरह से पाउडर फॉर्म में कन्वर्ट करना है। मैं यहाँ वीडियो क्लिप डाल दूँगी आपके रेफरेंस के लिए कि किस तरह से होना चाहिए। तो मैंने यहाँ दो चम्मच ओट्स लिया है। मैं इसे प्रिपेयर कर रही थी तीन जन के लिए, मतलब ये मेरे लिए भी लगा रही थी, मेरी बहन के लिए और मेरी मम्मी के लिए। तो हम तीनों के लिए मैंने ये प्रिपेयर किया है, तो इसलिए मैंने यहाँ दो चम्मच लिया है। अगर आप अपने पर्टिकुलर खुद के लिए ले रहे हो तो आधे चम्मच से थोड़ा सा भी ज़्यादा लोगे तो बस हो गया, उससे ज़्यादा आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ठीक है, तो मैंने यहाँ दो चम्मच ओट्स लिया है। ओट्स के बेनिफिट्स बहुत सारे होते हैं आपके स्किन के लिए काफ़ी ज़्यादा। हमारी स्किन की जितनी भी एक्सेस ऑयल होती है ना, ओट्स उसे कंज्यूम कर ले जाता है। दूसरा, आपके स्किन को मॉइस्चराइज करता है। तीसरा, आपके स्किन पे जो आपके पिंपल्स होते हैं उसे रिड्यूस करने में बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। साथ ही साथ वो जो अपने ब्लैक हेड्स, जो पिंपल्स के बाद जो आपको ब्लैक स्पॉट्स पड़ जाते हैं ना, उसे रिड्यूस करने में भी बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। और जो आपकी एक्ने जो अभी नई नई आ रही है, समझो हमारी स्किन पे बहुत लोगों का ऐसा होता है कि हमारी स्किन पे अभी एक पिंपल्स आ रहे हैं, फिर दूसरा शुरू हो जाता है, फिर तीसरा शुरू हो जाता है, तो उन चीज़ों को वो कंट्रोल करता है। क्योंकि जो आपकी स्किन की एक्सेस ऑयल होती है वो ऑलरेडी वो रिड्यूस कर दे रहा है, तो आपके पिंपल्स की प्रॉब्लम ही सॉर्ट आउट हो जाता है। क्योंकि अगर आपका स्किन काफ़ी ज़्यादा ऑयल प्रोड्यूस करने लगता है ना, तो आपके एक्ने की भी प्रॉब्लम ज़्यादा बढ़ जाती है। तो इसीलिए ओट्स उस चीज़ में हेल्प करता है। तो यहाँ मैंने डाला है ओट्स दो चम्मच। दूसरा जो चीज़ें मैंने डाली, ऑरेंज जूस आपका विटामिन सी से भरा होता है। विटामिन सी आपके स्किन के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा होता है और ये एक्ने को रिड्यूस करेगा। साथ ही साथ आपकी विटामिन सी आपके स्किन को ब्राइट करेगा। ये नेचुरल एजेंट प्रॉपर्टीज़ पाई जाती है विटामिन सी में, मतलब ऑरेंज में। तो यहाँ आपको ये सब नेचुरल ब्लीच है। जो तीसरी इंग्रेडिएंट्स डाली है वो है कॉफ़ी। मैंने इसकी बेनिफिट्स ऑलरेडी आपको बता दी है। चौथी इंग्रेडिएंट्स जो डाल रखी है वो है गुलाब जल। गुलाब जल आपकी स्किन के लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। अगर, अगर आप अगर आप गुलाब जल को रेगुलर बेसिस पे यूज़ करते हो तो आपको टोनर की कोई ज़रूरत नहीं होती। अगर आपको नहीं पता तो मैं बता दूं कि आपको अगर टोनर को, अगर आपको टोनर में इन्वेस्टमेंट करनी है, अगर आपको समझ नहीं आ रही कि कौन सी सबसे बेस्ट टोनर है, तो आप गुलाब जल लगा सकते हो। फेस वॉश करने के तुरंत बाद आप कोई भी चीज़ अप्लाई नहीं कर रहे हो तो as a moisturiser, as a toner आप गुलाब जल लगा सकते हो। तो गुलाब जल आपको स्किन को मॉइस्चराइज़ करता है, स्किन टाइट करने में हेल्प करता है। तो ये सभी बेनिफिट्स आपके स्किन को बहुत ज़्यादा, आपके जो ओपन पोर्स होते हैं उसे क्लोज़ करने में हेल्प करता है। तो ये सभी इंग्रेडिएंट्स के साथ मैंने ये मे face mask रेडी कर दिया है। आपने ये जो मास्क प्रिपेयर किया है ना, इसे मिलाने में थोड़ा ज़्यादा टाइम लगेगा। एक मिनट तक अच्छी तरह से मिक्स करना है। जब वो एकदम सॉफ्ट हो जाएगा देन आपकी स्किन पे अप्लाई करना है। तो इस तरह से हमने यहाँ अप्लाई किया है। दो चम्मच ओट्स लिया है। मैं आपको फिर से रेशियो बता देती हूँ। मे भी शायद आपको इस वीडियो में मैंने कहीं बीच में नहीं डाला है कि वो कितने चम्मच, अगर रेशियो चाहिए तो मैंने यहाँ रेशियो बता देती हूँ। दो चम्मच मैंने ओट्स लिया है, एक चम्मच मैंने कॉफ़ी ली है, देन दो चम्मच मैंने ऑरेंज जूस लिया है और उस बेसिस पे लिया है कि वो अच्छे से एक अच्छा सा पेस्ट बने। तो इस तरह से आपका face mask रेडी हो जाता है। और ये face mask अपने स्किन पे तब तक लगे रहने दो जब तक वो पूरी अच्छी तरह से सूख ना जाए। तो जब आप face mask लगा रहे हो तो अच्छे से कवर करो, नेक एरिया भी कवर करना अच्छी तरह से, और उसे अच्छे से रिलैक्स हो जाओ। जब तक वो face mask लगा है अपने कुछ दूसरे काम कर लीजिए। अगर आप हाउस वाइफ हो तो दूसरा काम कर लीजिए। अगर आप दोपहर में ये सब चीज़ें कर रहे हो तो लगा कर सो जाओ। दस पंद्रह मिनट बीस मिनट के बाद जब वो सूख जाएगा तो सूखने के बाद उसे डायरेक्टली रब नहीं करना है। आप स्किन पे थोड़ा सा पानी लीजिए, पानी लेने के बाद अच्छे से उसे रब करिए। एज अ स्क्रब भी काम कर देगा और आपकी स्किन पे अच्छी जितने भी तो टेन परसेंट डर्ट होंगे वो भी निकल जाएगा। तो जेंटली उसे अच्छी तरह से ऐसे मसाज करते हुए निकालें। निकालने के बाद अच्छे से मुंह धो लें और उसे सुखा लें। और सुखाने के बाद आप जब हो जाए तो आप मॉइस्चराइज़र के लिए, एज अ मॉइस्चराइज़र मैंने यहाँ गुलाब जल लगाया था। अगर आप गुलाब जल लगाना चाहते हो तो गुलाब जल लगा लीजिए, या आपके पास कोई मॉइस्चराइज़र है तो मॉइस्चराइज़र लगा लीजिए। मैंने मॉइस्चराइज़र की वीडियोस डाल रखी है, आप वो भी यूज़ कर सकते हो। तो ये पूरे प्रोसेस के बाद आपको जो रिज़ल्ट मिलेगा, मैं यकीनन बोलती हूँ कि आप बहुत खुश हो जाओगे। बहुत ज़्यादा आपका स्किन काफ़ी baby soft लगेगा, बहुत अच्छा लगेगा। तो जो आपकी एक्ने बहुत ज़्यादा हुई होगी ना, जो नए नए एक्ने आ रहे होंगे, वो एक्ने इस face mask के लगाने के बाद आपको नहीं आएंगे, वो वहीं तक ही रुक जाएंगे, उसके बाद वो एक्ने नहीं आने वाला। ये home remedy आपके लिए बहुत ज़्यादा यूज़फुल होने वाला है, तो आप ज़रूर इसे यूज़ करें। आज की वीडियो मैं यहीं ख़त्म करती हूँ। आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी है तो please make sure like share and subscribe करना बिल्कुल ना भूलो। तो आज के लिए इतना ही। Thank you, bye bye.